What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders Season 6 episode number 1 के बारे में। इससे पहले के जितने भी सीजन्स हैं हम सभी को डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट रेडी है, जाके देख लो, क्योंकि डेफिनेटली उनके बिना आपको ये सीजन समझ में नहीं आने वाला। एंड गाइस बिलीव मी, ये सीजन पहले के सभी सीजन का बाप होने वाला है। एंड जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि जल्दी सीजन 6 भी आपके सामने ले आऊंगा, so here it is. So now without wasting man time any more, let's start explanation of episode number 1। तो लास्ट सीजन के एंडिंग में हमने देखा था कि कैसे टॉमी ने मोजली को मारने की ट्राई करी थी, लेकिन उसका प्लान बुरी तरीके से फेल हो गया। लेकिन ये सब कुछ हमें बिल्कुल भी नहीं पता चला था कि मोजली को ये सारे इन्फॉर्मेशन किसने पहुंचाई। इसके बाद टॉमी परेशान होकर खुद को शूट करने के लिए चला गया था एंड season 5 यहीं पे एंड हो गया था। तो सीजन 6 की स्टार्टिंग होती है और स्टार्टिंग में ही हम वो सीन देखते हैं जहाँ पे टॉमी खुद को शूट करने के लिए जाता है। एज यूजुअल उसे यहाँ पे ग्रेस दिखती है एंड इसके बाद वो खुद पे गन पॉइंट करता है और ट्रिगर दबा देता है, बट लकीली उसमें बुलेट नहीं थी एंड टॉमी भी नीचे गिर जाता है। तभी यहाँ पे लिजी आती है एंड वो टॉमी से कहती है कि आर्थर ने बुलेट्स निकाल दी थी क्योंकि उसे लगा था कि तुम जरूर ये स्टेप उठा लोगे, लेकिन मुझे तुम पे यकीन था कि तुम ऐसा नहीं करने वाले, लेकिन मैंने सुना कि तुमने ट्रिगर दबा दिया, यानी कि तुम एक कायर हो जो कि अपनी फैमिली को ऐसे ही छोड़ के जा रहे हो। इसके बाद वो बुलेट्स टॉमी के सामने फेंक के चली जाती है और कहती है कि अगर तुम मरना चाहो तो जाओ मर लो। फिर टॉमी उठता है और अपनी मॉम से बात करते हुए कहता है कि मॉम, ये लोग मुझे इतनी आसानी से आपके पास नहीं आने देने वाले, अभी इस चीज में टाइम लगेगा। फिर जब वो अपने घर जाता है या फिर कह सकते हैं अपने पैलेस जाता है तो उसको आईआरए की कैप्टन का कॉल आता है जिनका नाम है लॉरा मैके। वो टॉमी से कहती है कि जब तुम अपने घर के बाहर देखोगे तो यहाँ पे तुम्हें मेरे आदमी दिखेंगे, ये लोग ट्रूस का फ्लैग लेके खड़े हैं एंड हम ही ने तुम्हारे कुछ आदमियों को मार दिया। ऐसा इसलिए क्योंकि ये लोग मोजली को मारने वाले थे एंड आईआरए के लिए मोजली बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो कहते हैं कि तुमने लिमिट क्रॉस कर दी थी, इसीलिए हमें तुम्हारे कुछ आदमियों को मारना पड़ा। टॉमी देखता है तो यहाँ पे 3 लाशें थी, पहली बर्नी की, दूसरी मिस्टर गोल्ड की और तीसरी पॉली की। जी हाँ गाइस, इन लोगों ने पॉली को भी मार दिया। वेल, पॉली का रोल जिस एक्ट्रेस ने प्ले किया था यानी कि हेलन मैक्रोरी, वो रियल लाइफ में भी मर चुकी थी, यानी कि Peaky Blinders Season 6 की शूटिंग के दौरान उनकी डेथ हो गई। सीजन 6 में जितने शॉर्ट शूट हो गए थे वो सब आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन उसमें अभी टाइम है और यही रीजन था कि पॉली को स्टार्टिंग में ही मरा हुआ दिखा दिया गया। और मेरे ख्याल से ये एक बहुत ही अच्छा डिसीजन था क्योंकि अगर हेलन की जगह किसी और एक्ट्रेस को लाते पॉली का रोल प्ले करने के लिए तो डेफिनेटली पॉली के कैरेक्टर के लिए ये परफेक्ट जस्टिस नहीं होता। मेरे ख्याल से ये एक बहुत ही अच्छा स्टेप था। अब पॉली की डेथ के बाद डेफिनेटली टॉमी को बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है एंड अब टाइम आता है पॉली के फ्यूनरल का। यहाँ पे माइकल कसम खाता है टॉमी को मारने की, उसके हिसाब से उसकी मॉम की डेथ हुई है टॉमी की वजह से। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है 4 साल बाद और यहाँ पे हम देखते हैं टॉमी को मकीवर आइलैंड में दिसंबर 5 ईयर 1933। वेल फाइनली अब जाके विस्की लीगल हो चुकी है, यानी कि लोग विस्की का सप्लाई अच्छी तरीके से कर सकते हैं। टॉमी आके एक लोकल बार में जाता है और यहाँ पे कुछ लोग टॉमी को परेशान करने लग जाते हैं क्योंकि टॉमी ने अब विस्की छोड़ दी है तो ये लोग टॉमी को फोर्स करने लगते हैं कि वो विस्की पिए। टॉमी उन्हें अपना कार्ड भी दिखाता है लेकिन वो लोग बड़े ही स्वैग से उसके कार्ड को जला देते हैं। वो कहते हैं कि अगर जिंदा वापस जाना है तो विस्की पीनी पड़ेगी। इसके बाद टॉमी उन सभी को सीधा कर देता है। तभी एक लेडी आती है टॉमी को बताने के लिए कि मीटिंग के लिए सब लोग आ चुके हैं। इसके बाद टॉमी जाता है मीटिंग में। वेल इस मीटिंग में माइकल भी आने वाला है। तो चार साल बाद फाइनली टॉमी और माइकल आमने सामने। यहाँ पे टॉमी उन सभी को बताता है कि विस्की लीगल हो चुकी है तो हम फाइनली इसका सप्लाई बड़ी क्वांटिटी में कर सकते हैं। वो लोग सप्लाई करने के लिए बोट्स का यूज करेंगे और अगर ये धंधा नहीं चलता तो डेफिनेटली वो लोग ओपियम का बिजनेस तो कर ही रहे हैं, वो इसको भी एक्सपेंड कर सकते हैं। टॉमी की बातों में उन लोगों को इंटरेस्ट आ रहा होता है, लेकिन टॉमी का कहना था कि मैं जैक नेल्सन के साथ ही बिजनेस करने वाला हूँ। वो लोग कहते हैं कि अब हम लोग हेड है ना कि जैक नेल्सन, लेकिन टॉमी को सब कुछ पता है। डेफिनेटली यार वो सभी का बायोडेटा निकाल के चलता है। टॉमी कह रहा है कि बिजनेस करूंगा तो जैक नेल्सन के साथ करूंगा, वरना नहीं करूंगा। और जब उन सभी को पता चलता है कि टॉमी ने विस्की छोड़ दी है, यानी कि वाइन ले लो, विस्की ले लो, स्कॉच ले लो, कुछ भी है, मतलब जो भी दारू होती पीने वाली छोड़ दी है, तो वो लोग उसका काफी ज्यादा मजाक उड़ाते हैं और उसको फोर्सफुली बिठाते हैं एंड कहते हैं कि ये ग्लास खाली करो तभी जा पाओगे। यार अभी अभी टॉमी कुछ लोगों का हुलिया बिगाड़ के आया है, इन लोगों को भी अपने हुलिया से प्यार नहीं है शायद। अब टॉमी उन लोगों को ऐसी बात बताता है जो सुन के सबकी फट के हाथ में आ जाती है। टॉमी कह रहा है कि तुम सभी में से एक गद्दार है जो कि पुलिस को सारे इन्फॉर्मेशन दे रहा है। इस पे सभी लोग हिल जाते हैं इंक्लूडिंग माइकल, और फिर टॉमी यहाँ से स्वैग में निकल जाता है। यहाँ से निकलने के बाद वो उन्हीं लोगों के पास जाता है जिनका उसने हुलिया बिगाड़ा था और वो अपना कार्ड देते हुए कहता है कि इस बार इसे जलाना मत एंड कुछ पैसे भी देता है जिससे कि वो लोग अपना हुलिया ठीक करा सकें। इसके अलावा जब टॉमी उस मीटिंग से निकल रहा था तब उसने माइकल को एक ड्रग से भरा हुआ बैग दे दिया था। फिर हम देखते हैं कि टॉमी जाके पुलिस को कॉल लगा देता है और बता देता है कि माइकल नाम का आदमी बॉस्टन बोट से जा रहा है और उसके पास ड्रग्स से भरा हुआ बैग है, यानी कि खबरी और कोई नहीं बल्कि टॉमी है। बट डेफिनेटली कोई भी उस पर शक नहीं करने वाला क्योंकि उसी ने ये बात खोली है। What a move Tommy. चलो अब आ जाते हैं आर्थर शेल्बी पे। आज क्रिसमस का दिन था और सभी लोग एंजॉय कर रहे थे। वेल यहाँ पे बस लिजी और एडा बैठे हैं एंड बाकी सारे के सारे बच्चे, लेकिन वो लोग इस बात से बहुत ही ज्यादा नाराज है कि टॉमी आज के दिन भी घर पे नहीं है। वेल यहाँ पे आर्थर को काम मिला होता है सांता क्लॉज बनने का, लेकिन उसने इतने ज्यादा नशे कर रखे हैं कि ढंग से खड़ा भी नहीं हो पा रहा। एडा उसे देखने जाती है और देखती है कि वो पूरा का पूरा भंड पड़ा है। तब एडा को आंट पॉली की बहुत ही ज्यादा याद आती है। वो कहती है कि अगर आंट पॉली आज जिंदा होती तो वो ऐसा कुछ होने ही नहीं देती। ये जो तुम इतनी भंडगिरी कर रहे हो ये पहले ही रोक चुकी होती। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं माइकल को, जिसे कि डेफिनेटली पुलिस ने पकड़ लिया है। अपने टॉमी भैया ने कॉल जो लगाया था और यहाँ पे उसे मिलने के लिए आती है जीना एंड वो उसे ताना मारते हुए कहती है कि देखो तुमने टॉमी के साथ बिजनेस करना स्टार्ट किया और सीधा जेल में पहुंच गए। माइकल कहते हैं कि टॉमी ने मुझे पहले इन्फॉर्म किया था कि कोई ना कोई खबरी है जो कि सारी इन्फॉर्मेशन इधर की उधर कर रहा है। जी हाँ, अभी तक किसी को भनक भी नहीं लगी है कि ये सब कुछ टॉमी ने किया है। लेकिन यहाँ पे जीना उससे कहती है कि अब तुम टॉमी के साथ कोई भी बिजनेस नहीं करने वाले, उसके साथ कोई भी मीटिंग नहीं करोगे। फिर माइकल उसे बताता है कि मेरा कुछ और ही प्लान है। एक्चुअली वो टॉमी को मारना चाहता है और उसके साथ बिजनेस करते हुए उसको मारना बहुत ही ज्यादा इजी रहेगा और ये मौका माइकल अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहता और अपनी मॉम का बदला लेना चाहता है। जी हाँ, अभी तक उसे ये लगता है कि टॉमी की वजह से ये सब कुछ हुआ। वो जीना से कहता है कि तुम अपने अंकल यानी कि जैक नेल्सन से कहो कि वो मुझे यहाँ से बाहर निकालें। जी हाँ गाइस, जैक नेल्सन जीना के ही अंकल हैं जिनसे टॉमी डील करना चाहता है और टॉमी जानता है कि वो जीना के अंकल हैं, तो जीना आराम से मीटिंग फिक्स करवा सकती है। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं कि एडा के पास एक कॉल आता है और कॉल पिकअप करते ही एडा बिल्कुल डिसअपॉइंट हो जाती है। फिर वो एक पब में जाती है और यहाँ पे आर्थर बिल्कुल भंड हुआ पड़ा था ओपीएम के नशे में। फिर एडा आर्थर की छाती भी लिख देती है आर्थर शेल्बी और सभी से कहती है कि ये आर्थर शेल्बी है एंड टॉमी शेल्बी का ऑर्डर है कि कोई भी इसे ओपीएम नहीं देगा एंड अगर किसी ने ओपीएम दिया तो टॉमी उसकी क्या हालत करेगा वो ये सब लोग जानते हैं। इसके बाद हम देखते हैं जीना को, जो कि एक म्यूजिक बजा के डांस कर रही थी। मतलब कि यार इसका पति जेल में है और ये डांस कर रही है, यानी कि डेफिनेटली माइकल से कोई प्यार व्यार नहीं करती, बस माइकल ही है जो इसके पीछे लट्टू हुआ घूमता है, बीवी का चमचा। अब यहाँ पे टॉमी आता है और जीना उसे विस्की ऑफर करती है, लेकिन टॉमी बस पानी मांगता है। जी हाँ गाइस, उसने सच में विस्की छोड़ दी। टॉमी कहता है कि मैं जानता हूँ कि जैक नेल्सन तुम्हारे ही अंकल हैं एंड मुझे उनके साथ मीटिंग करनी है। जीना बहाने बनाने लगती है कि अब वो हेड नहीं रहे, लेकिन टॉमी उसे फोर्स करता है कि वो जैक नेल्सन से उसकी बात करवाए। इसके बाद जीना उससे कह देती है कि वो तुम्हारे साथ डील नहीं करना चाहते। डेफिनेटली वो कोशिश कर रही थी टॉमी का ईगो हर्ट करने की। फिर यहाँ पे टॉमी बता देता है कि माइकल को और किसी ने नहीं बल्कि मैंने अंदर डलवाया है। ये सुन के जीना बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। टॉमी कहता है कि मुझे पता है कि जैक नेल्सन का जो भी ड्रग रिलेटेड बिजनेस है वो अब माइकल संभालता है, क्योंकि जैक नेल्सन अब पॉलिटिक्स में जा चुके हैं एंड ड्रग्स के मामले में उनका कोई भी हाथ नहीं है। अब टॉमी जीना से कहता है कि अगर तुम चाहती हो कि माइकल बाहर आ जाए तो मेरी मीटिंग जैक नेल्सन से करवाओ, एंड अगर जैक नेल्सन ने मीटिंग करने से मना किया तो जितना भी ड्रग्स है वो ईस्ट बॉस्टन में ज्यूस के पास भिजवा देगा, यानी कि सोलोमन के पास। अब ये सुन के जीना बहुत ही ज्यादा टेंशन में आ गई थी और उसके पास मीटिंग फिक्स कराने के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं था। फिर हम देखते हैं लिजी को, जो कि टॉमी को कॉल लगाती है एंड कहती है कि रूबी की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब है। रूबी टॉमी और लिजी की बेटी है। वो बोलती है कि वो कुछ जिप्सी वर्ड्स बोल रही है और टॉमी को जब वो वर्ड्स पता चलते हैं तो टॉमी बहुत ही ज्यादा पैनिक करने लगता है। इसके साथ लिजी ये भी बताती है कि उसे ग्रीन आई वाला इंसान दिखता है। ये सुनकर टॉमी बहुत ही ज्यादा डर जाता है और कहता है कि तुम उसे जॉनी डॉग की वाइफ के पास लेके जाओ एंड जैसा वो लोग कहें बिल्कुल वैसा ही करना। अब टॉमी को इतना ज्यादा डर क्यों लग रहा है ये हमें आने वाले एपिसोड्स में पता लगने वाला है। इसके बाद टॉमी जाता है माइकल के पास उसे मिलने के लिए एंड उसे बता रहा है कि तुम्हारा बिजनेस अब मैं हैंडल करने वाला हूँ। माइकल कहता है कि मुझे जैक नेल्सन जल्दी यहाँ से बाहर निकलवा लेंगे, लेकिन फिर टॉमी उसे एक लेटर दिखाता है जो कि प्रेसिडेंट का था और उसमें लिखा था कि माइकल को इतनी जल्दी बेल नहीं मिलने वाली और बेल उसे तभी मिलेगी जब ये मामला थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, लेकिन हाँ उसे कोई फांसी वासी नहीं होगी और इसीलिए माइकल का जो बिजनेस था वो टॉमी हैंडल करने वाला है। ये सुनकर डेफिनेटली माइकल को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है, लेकिन टॉमी जब उसे जाते हुए बताता है कि जैक नेल्सन इंग्लैंड जाने वाले हैं अपना एक्सपोर्ट लाइसेंस बनवाने के लिए और वो पांच लोगों के साथ जाएंगे जिनमें से एक जीना ग्रे भी होने वाली है। जी हाँ, माइकल की बीवी। ये सुन के माइकल का खून खौल उठता है और वो टॉमी को गालियां देना चालू कर देता है। फिर टॉमी यहाँ से बड़ी स्वैग में निकल जाता है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। वेल, मुझे तो लगा था कि season 5 जहाँ से खत्म हुआ वहीं से ये स्टोरी कंटिन्यू होगी, लेकिन चार साल का इतना लंबा गैप आ जाएगा ये चीज मुझे डेफिनेटली नहीं मालूम थी। फिर भी पहला एपिसोड बहुत ही ज्यादा बैंगर था। आप comment करके जरूर बताइए कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं जल्दी एपिसोड नंबर 2 में। And if you enjoyed this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new on the channel. Share it as much as you can and if you have any queries just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, Peace up. What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders season 6 episode number 2 के बारे में। इससे पहले के सभी एपिसोड्स एंड सीजन्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बन चुकी है, जाके एंजॉय कर सकते हैं। एंड अगर लास्ट एपिसोड आपने देख रखा है तो डेफिनेटली आप बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होंगे इस एपिसोड के लिए भी। तो चलिए यार, without wasting awesome and time anymore, let's start explanation of episode number 2। Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि टॉमी अपने घर पे आता है एंड यहाँ पे वो अपने बच्चे और लिजी से मिलता है। वो इन सभी से मिलके बहुत ही ज्यादा खुश था, लेकिन सबसे पहला काम था रूबी को डॉक्टर के पास लेके जाना। टॉमी सभी को अपने साथ लेके जाता है एंड यहाँ पे जब टॉमी बाहर खड़ा हुआ था तब वो थोड़ी बहुत उल्टी कर रहा था। तभी लिजी बाहर आती है और टॉमी से कहती है कि रूबी बिल्कुल ठीक है। ये सुनकर टॉमी को बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन उसकी आंखें देख के लिजी को साफ पता चल रहा था कि टॉमी कई दिनों से सोया नहीं है। लिजी टॉमी से कहती कि तुम आखिरी बार कब सोए थे? टॉमी कहता है मैं ज्यादा नहीं सोया, लेकिन मैं ये सुन के बहुत ही ज्यादा खुश हूँ कि रूबी बिल्कुल ठीक है। अब लिजी उससे कहती है कि फिर भी तुम्हें रेस्ट करना पड़ेगा। फिर टॉमी कहता है बस एक काम और, एंड हम यहाँ से हमेशा के लिए कहीं दूर निकल जाएंगे और एक खुशहाल जिंदगी जिएंगे। ये सुन के लिजी का दिमाग और भी ज्यादा खराब हो जाता है। लिजी को लगा था कि अब फाइनली सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन टॉमी अभी भी अपनी लिमिटेशंस ना देखते हुए आगे बढ़ता जा रहा है। इसके बाद अब ये टाइम था रात का और यहाँ पे हम देखते हैं कि लिजी की आंख खुलती है और वो अपनी गन लेके बाथरूम में जाती है और यहाँ पे वो देखती है कि टॉमी को दौरे पड़ रहे थे। टॉमी को ग्लिम्स आ रही थी कि कोई उसको मार रहा है एंड ये ग्लिम्स उसको स्टार्टिंग से आ रहे हैं, बट अभी तक उसके साथ ये सब कुछ नहीं हुआ। यानी कि ये देख के बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि टॉमी को मिर्गी का दौरा पड़ रहा हो और चमड़े का चप्पल इंडिया में सुंघाया जाता है। तो टॉमी को नॉर्मल करने में लिजी को थोड़ा टाइम लगता है। अब लिजी टॉमी को रेस्ट करने के लिए बोलती है बिकॉज डेफिनेटली टॉमी अभी भी काम ही कर रहा था, इसी वजह से उसका ये हाल हो रहा है। लेकिन टॉमी कहता है कि बस ये लास्ट काम और एंड इसके बाद रेस्ट ही रेस्ट है। एंड गाइस ये सब सुन के लिजी का दिमाग खराब होता रहता है। इसके बाद हम टॉमी को एक स्पीच देते हुए देखते हैं एंड गाइस ये स्पीच बहुत ही ज्यादा अमेजिंग थी। मतलब कि यहाँ पे चिलियन मर्फी का टैलेंट साफ दिख रहा था। टॉमी जैसे यहाँ पे आता है तो सभी लोग बहुत ही ज्यादा चिल्लाने लगते हैं, लेकिन टॉमी सभी को शांत कराते हुए कहता है कि ये लोग चाहते हैं कि हम सभी शांत रहें एंड हाँ हम सभी शांत रहेंगे। हम लोग जिन्होंने इस देश को आजाद कराया, हमने इस देश के लिए इतना कुछ किया, हम बिल्कुल शांत रहेंगे और ये लोग बैठ के चिल्लाते रहेंगे, ये लोग बोलेंगे जो इन्हें बोलना है। ये सारी बातें सुना के टॉमी उन्हें बहुत ही ज्यादा मोटिवेट कर देता है और उनसे ये भी कहता है कि हमें तब तक लड़ना है जब तक हमें प्रॉपर वेजेस ना मिले, हमारे लिए सारी की सारी फैसिलिटीज अवेलेबल ना हो जाए। एंड उसकी इन बातों से सभी लोग बहुत ही ज्यादा चार्ज अप हो जाते हैं। और तभी हम यहाँ पे देखते हैं कि आईआरए की जो कैप्टन थी नेम बाय लॉरा मेकी, जिसने पॉली को मरवाया था, वो यहाँ पे टॉमी के साथ मीटिंग करने आई थी। एंड तभी टॉमी भी उसे देख लेता है और सभी से कहता है कि सब लोग शांत हो जाओ, हमें अपनी आवाज बचा के रखनी है। इसके बाद टॉमी लॉरा के साथ मीटिंग करता है एंड यहाँ पे वो उसे अपने साथ काम करने के लिए कहता है। वो कहता है कि मैं विस्की बिजनेस करने वाला हूँ एंड इसमें तुम मेरे साथ काम करोगी, यानी कि टॉमी को उसकी हेल्प चाहिए। इसके अलावा टॉमी उसे एक लेटर देता है और कहता है कि ये लेटर जैक नेल्सन को प्रेसिडेंट की तरफ से मिला है। एक्चुअली जैक नेल्सन इंग्लैंड आने वाला है एक्सपोर्ट लाइसेंस लेने के लिए, एज you know. लेकिन टॉमी बताता है कि उसका यहाँ पे आने का मेन मकसद ये है कि वो ये चीज देख पाए कि यहाँ पे उसका राज चलता है या नहीं, यानी कि क्या फैसिज्म वाले लोग ज्यादा हैं। अब यहाँ पे लॉरा मैकी बुरी तरीके से हिल चुकी थी। वो ये चीज बिल्कुल भी इमेजिन नहीं कर पा रही थी कि यार ये वही टॉमी है जिसकी आंट को मैंने मार दिया था। मतलब कि डेफिनेटली टॉमी के पास बहुत ही ज्यादा पावर है एंड उस टाइम पे टॉमी ने इससे बदला नहीं लिया। वेल टॉमी अभी भी इससे बदला नहीं ले रहा है, बल्कि इसके साथ काम कर रहा है। वेल तभी यहाँ पे एडा आ जाती है और ये देख के बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है कि टॉमी लॉरा के साथ मीटिंग कर रहा है, बिकॉज डेफिनेटली लॉरा नहीं पॉली को मारा है। लॉरा एडा से कहती है कि टॉमी ने मेरे सामने कितना मुश्किल क्वेश्चन रखा है जिसके ऊपर मैं यस कहूँ या नो, मैं बहुत ही ज्यादा डाउटफुल हूँ। एडा कहती है कि टॉमी का अंदाज ही कुछ ऐसा है। फिर लॉरा कहती है कि चलो मेरी तरफ से यस है। तभी एडा उसे ताना मारते हुए कहती है कि सबका आंसर यस ही होता है। इसके बाद वो टॉमी को अपने साथ बाहर लेके जाती है और कहती है कि मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली, आखिर तुम इसके साथ डील क्यों कर रहे हो? तुम भूल गई कि ये वही है जिसने आंट पॉली को मरवाया था। फिर टॉमी एडा को समझाते हुए कहता है कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ बहुत ही ज्यादा सोच समझ के कर रहा हूँ एंड इस काम के बाद हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद हम अपनी लाइफ बिल्कुल पीसफुली जिएंगे। टॉमी कहता है कि इस काम में मुझे तुम्हारी बहुत ही ज्यादा नीड है। टॉमी चाहता है कि एडा उसके साथ काम करे, लेकिन एडा टॉमी से कह देती है कि इस बार मेरी ना है क्योंकि मेरे भी बच्चे हैं एंड तुम्हें तो अपनी जान की कोई परवाह नहीं है, बट मुझे है। एडा कहती है कि मेरा एक ऐसा भाई है जो कि बिल्कुल नशे में भर रहता है और एक ऐसा है जो कुछ भी करता रहता है, उसको अपनी जान की बिल्कुल भी परवाह नहीं है। जी हाँ गाइस, एडा को टॉमी पे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी किसी से मिलने जाता है एंड ये और कोई नहीं बल्कि एल्फी सोलोमन था। टॉमी को बाहर से इंस्ट्रक्शन मिल गई होती है कि अंदर स्मोक करना मना है, यानी कि एल्फी सोलोमन को स्मोकिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन गेस करो कि टॉमी अंदर जाते ही पहला काम क्या करता है? जी हाँ, स्मोक करता है। ये टॉमी शेल्बी है यार। वेल एल्फी उसे ये सब करने से मना तो करता है, लेकिन टॉमी कहाँ सुनने वाला था। इसके बाद टॉमी सोलोमन को भी अपना पूरा का पूरा प्लान समझाता है। वो उससे डिमांड करता है कि बॉस्टन में उसकी जो खाली जमीन है वो टॉमी को दे दे, जिससे कि टॉमी कुछ नीडी लोगों की हेल्प कर सके एंड इसके बदले टॉमी सोलोमन को उसकी जो पुरानी पावर्स थी वो सारी की सारी दिलवा सकता है, यानी कि एक तरीके से एल्फी फिर से राज कर सकता है। अब यार ये सोलोमन है जो कि पहले नखरे तो करता है लेकिन बाद में मान जाता है। इसके बाद हम देखते हैं माइकल को, जिससे कि जीना मिलने के लिए आती है और यहाँ पे माइकल को बताती है कि मैं इंग्लैंड जाने वाली हूँ जैक नेल्सन के साथ, यानी कि उसके अंकल। माइकल कहता है कि टॉमी ने मुझे ये बात पहले ही बता दी थी, लेकिन याद रखना टॉमी को सिर्फ मैं ही मारूंगा। इस पे जीना भी उसे मोटिवेट करते हुए कहती है कि डेफिनेटली टॉमी तुम्हारा ही शिकार है, जल्दी मैं तुम्हें जेल से बाहर निकलवा लूंगी एंड फिर तुम अपना बदला पूरा कर सकते हो। इसके बाद हम देखते हैं कि मॉसली ने एक बहुत ही बड़ी पार्टी रखवाई थी जिसमें बड़े बड़े नामी लोग आने वाले थे। उनमें से एक टॉमी भी था और वो लिजी के साथ एंट्री लेता है, लेकिन उसके अंदर आते ही लोग उसे ट्रेटर बोलने लगते हैं। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि शायद ये बात लीक हो गई कि टॉमी ने उसे मारने की ट्राई करी थी, लेकिन ऐसा नहीं है, वरना पुलिस उसे अंदर डाल देती। वेल ये सब कुछ आईआरए को पता लगा था, लेकिन उन्होंने ये बात दबा के रखी। अब लोग टॉमी को इतना ज्यादा हेट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सोशलिस्ट और फेसिस्ट अलग हैं। मोस्टली फेसिस्ट है और टॉमी सोशलिस्ट, यही रीजन है कि वो लोग टॉमी को इतना ज्यादा हेट कर रहे हैं। तभी एक न्यूज रिपोर्टर अंदर आ जाता है और वो टॉमी से पूछने लगता है कि आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। वेल पुलिस वाले उसे बाहर निकाल रहे थे, लेकिन टॉमी कहता है कि रुको मुझे इसकी बात का जवाब देने दो। टॉमी कहता है कि मोस्टली मेरा बहुत ही अच्छा फ्रेंड है, हम पास्ट में एक साथ काम कर चुके हैं, यही रीजन है कि मैं आज यहाँ पे मौजूद हूँ। तभी यहाँ पे आर्थर भी एंट्री ले लेता है और डेफिनेटली आजकल वो धोती चल रहा है तो वो अपने नशेड़ी अंदाज में एंट्री लेता है, इसीलिए पुलिस वाले उसे अंदर नहीं घुसने देते। तो वो कहता है कि मुझे अंदर जाने दो, मैं आर्थर शेल्बी हूँ। यार कुछ भी हो जाए इस बंदे का एटीट्यूड है ना। यहाँ पे लिजी काफी ज्यादा एम्बेरसिंग फील कर रही थी और टॉमी आर्थर को अपने साथ लेकर जाता है एंड जॉनी डॉग से कहता है कि तुम अपनी शर्ट उतार कर इसे दो। वो आर्थर को ब्लैक शर्ट पहना देता है और आर्थर से कहता है कि मुझे तुम्हारी नीड है, हम साथ में काम करने वाले हैं और अगर ऐसा ही चलता रहा तो डेफिनेटली हम लोग साथ में काम नहीं कर पाएंगे। इस पे आर्थर कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन डेफिनेटली यार वो इतना धूत है कि उसे कुछ याद ही नहीं रहेगा। फिर टॉमी उससे कहता है कि मैंने लिंडा से बात करी है एंड मुझे पता है कि वो कहाँ पे है, मैं लिंडा को यहाँ पे बुलवा लूंगा, लेकिन तभी जब तुम बारह दिन तक ड्रग्स नहीं करोगे तो, यानी कि वो ओपियम बारह दिन तक ना ले और लिंडा को पा ले। ये सुनकर आर्थर टॉमी से प्रॉमिस करता है कि वो बारह दिन तक बिल्कुल क्लीन रहने वाला है। अब यहाँ पे कुछ नाजीज होते हैं जो कि सोशलिस्ट को मार रहे होते हैं, तभी यहाँ पे आर्थर जाता है और एक एक करके सभी को मारने लग जाता है, लेकिन एक आदमी आर्थर को पंच कर देता है तो यहाँ पे टॉमी भैया भी शुरू हो जाते हैं। अब ये दोनों भाई मिलकर सभी को सुला देते हैं। तभी लिजी यहाँ पे आती है और टॉमी से कहते हैं कि चलो अब हमें घर पे चलना है। टॉमी कहता है कि अभी तक तो हमने मीटिंग भी नहीं की, हम यहाँ पे मोजली के साथ मीटिंग करने आए हैं एंड वो करे बिना डेफिनेटली हम नहीं जाने वाले। इसके बाद फाइनली हम देखते हैं मोजली को, जो कि अपनी गर्लफ्रेंड के साथ होता है जिसका नाम है डायना। यहाँ पे डायना की नजर पड़ती है टॉमी पे एंड रियली इसकी शादी मोजली से होने वाली है और ये जाके टॉमी के साथ काइंड ऑफ फ्लर्ट करने लग जाती है। वो लिजी को भी काइंड ऑफ नीचा दिखा रही थी और लिजी भी उसे टीज करते हुए कह देती है कि तुम अकेली नहीं हो जिसके साथ मोजली सो चुका है। अब फाइनली उनके बीच डील होनी चालू होती है और यहाँ पे चार लोग मौजूद थे, Tommy, Mosley, Lizzie and Diana. Tommy Mosley को जैक नेल्सन का वही लेटर दिखाता है जो कि उसे प्रेसिडेंट से मिला था एंड टॉमी का कहना था कि उन्हें जैक नेल्सन से मिलना चाहिए। अब उनके डिस्कशन के बीच में डायना लिजी को टॉन्ट मारते हुए कहती है कि क्या तुम्हें समझ भी आ रहा है कि यहाँ पे क्या बातें चल रही हैं। इस पे लिजी को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहते हैं कि नहीं, मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे क्या चल रहा है, लेकिन अगर तुम्हें मोजली की बैड परफॉर्मेंस के बारे में जानना है तो तुम उससे पूछ सकती हो। इतना कह के वो यहाँ से निकल जाती है एंड ये सुनकर डायना की जो शक्ल बनी है ना, सुकून मिल गया यार देख के। तो फाइनली मोजली और डायना टॉमी से कहते हैं कि हम लोग रेडी हैं जैक नेल्सन के साथ डील करने के लिए। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जैक नेल्सन को। टॉमी इसके पास आता है एंड यहाँ पे जैक नेल्सन टॉमी के साथ ही मीटिंग करने के लिए आया था। जी हाँ गाइस, फाइनली जीना ने मीटिंग फिक्स कर दी। वो टॉमी से कहता है कि मैंने तुम्हारे बारे में काफी ज्यादा सुना है एंड टॉमी से कहता है कि तुम्हारा पहला किल कौन था, मतलब कि तुमने सबसे पहले किसे मारा था। टॉमी कहता है कि चार साल पहले एक थॉमस शेल्बी नाम का आदमी था जो कि बहुत ही ज्यादा विस्की पीता था, मैंने उसे मार दिया। ये सुन के जैक नेल्सन काइंड ऑफ थोड़ा सा इंप्रेस हो जाता है। वेल यहाँ पे जैक नेल्सन जो है वो फेसिज्म को सपोर्ट करता है और टॉमी सोशलिस्ट है, तो डेफिनेटली इन दोनों के आपस में बनने तो बिल्कुल भी नहीं वाली। लेकिन टॉमी उससे कहता है कि दोनों ग्रुप्स में मेरी अच्छी खासी जान पहचान है, तो डेफिनेटली मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। ये सुन के जैक नेल्सन मान जाता है। लेकिन यहाँ पे जैक नेल्सन का एक डाउट था कि टॉमी उसकी कंट्री में ओपियम की सप्लाई करना चाहता है। वो कहता है कि तुम क्या चाहते हो, मेरी कंट्री के लोग ओपियम खा के मर जाएं। टॉमी कहता है कि तुम भी विस्की का धंधा करते हो and as compare to opium whisky से लोग ज्यादा मर रहे हैं। टॉमी की ये सारी बातें सुनकर जैक नेल्सन उसके साथ डील करने के लिए मान जाता है एंड जाते हुए उसको अप्रिशिएट भी करता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं लिजी को, जो कि रूबी की बनाई हुई अजीब सी ड्राइंग्स देखती है और जब वो रूबी के पास जाती है तो रूबी चिमनी के पास बैठी कुछ आवाजें सुन रही थी।
रूबी कहती है कि यहाँ से ग्रीन मैन की आवाजें आ रही हैं, क्या आपको ये आवाजें नहीं आ रही? ये सब सुन के लिजी को रूबी की बहुत ही ज्यादा टेंशन होने लग जाती है और वो सीधा टॉमी को कॉल करती है। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं टॉमी को जो कि अपनी स्पीच दे रहा था और अपनी बेहतरीन स्पीच से वो सभी लोगों को अपना दीवाना बना लेता है। इसके बाद टॉमी अपने ऑफिस जाने लगता है और ऑफिस जाते ही उस पर एक आदमी अटैक कर देता है। इसके साथ टॉमी को अपने पास्ट के ग्लिम्स भी आ रहे थे। जैसे जैसे करके टॉमी उसे डिफीट करता है और तभी टॉमी को लिजी का कॉल आता है। टॉमी जैसे ही कॉल पिकअप करता है तो लिजी उसे बताती है कि रूबी की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब है एंड मैं कुछ नहीं जानती, तुम फटाक से यहाँ पे पहुंच जाओ। और टॉमी की कोई बात नहीं सुनती और सीधा फोन काट देती है। डेफिनेटली टॉमी को वहाँ पे जाना ही पड़ेगा। और जैसे ही टॉमी घर पे जाता है तो लिजी उसे बताती है कि रूबी की तबीयत कितनी ज्यादा खराब है। टॉमी फटाक से एक लेडी को कॉल लगाता है। जी हाँ गाइस, एजमे और कोई नहीं बल्कि जॉन की वाइफ है, या फिर कह सकते हैं थी, क्योंकि जॉन तो अब मर चुका है लेकिन वाइफ तो वाइफ होती है। टॉमी लिजी को बताता है कि मैं एजमे के पास जाने वाला हूँ बिकॉज डेफिनेटली वही है जो इसका सॉल्यूशन मुझे दे सकती है। सो फाइनली ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है एंड I know guys आप लोग एपिसोड नंबर थ्री के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होंगे, तो टेंशन बिल्कुल मत लो। डेफिनेटली मैं एपिसोड नंबर थ्री भी बहुत ही जल्द आपके सामने ले आऊंगा। But if you enjoyed this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new in channel, share it as much as you can, and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then peace up. What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders Season 6 episode number 3 के बारे में। इससे पहले के सभी एपिसोड्स एंड सीजन्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट रेडी है, जाके एंजॉय कर सकते हैं। So now without wasting our time anymore, let's start the explanation of episode number 3। Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि टॉमी अपनी बेटी रूबी को लेकर हॉस्पिटल में जा रहा होता है और उसके साथ लिजी भी होती है। यहाँ पे टॉमी बहुत ही ज्यादा पैनिक में था। वो सारे डॉक्टर्स पे बहुत ही बुरी तरह चिल्लाने लगता है और कहता है कि मेरी बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए, मेरी बेटी को जल्द से जल्द सही करो। सारे के सारे डॉक्टर्स उसे बाहर रहने के लिए कहते हैं, लेकिन टॉमी उनसे लड़ने झगड़ने लगता है और कहता है कि मैं अपनी बेटी के साथ ही रहूंगा। तभी लिजी उसे रोक कर शांत करती है और जैसे टॉमी थोड़ा सा कॉन्शियस होता है वो सभी डॉक्टर से माफी मांगता है और कहता है कि आप बताइए हमें आगे क्या करना होगा। एक्चुअली रूबी को टीबी है और इसीलिए डॉक्टर्स को लिजी और टॉमी दोनों को चेक भी करना पड़ेगा। यहाँ पे टॉमी को चेक किया जाता है और टॉमी के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं निकलती। टॉमी बाहर बैठा होता है और तभी लिजी भी उसके पास आके बैठ जाती है। यहाँ पे लिजी बहुत ही ज्यादा उदास थी क्योंकि उसे पता चल गया था कि उसकी बेटी को टीबी है एंड डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग उसका बचना थोड़ा सा मुश्किल है। लिजी को ऐसा लग रहा था कि शायद रूबी ना बच पाए, लेकिन टॉमी लिजी से कहता है कि मैं रूबी को बचा के रहूंगा। फिर टॉमी जाके रूबी से बात करता है। वैसे तो रूबी बेहोश थी लेकिन फिर भी टॉमी उससे बात कर लेता है अपनी मन की शांति के लिए। वो रूबी से प्रॉमिस करता है कि मैं तुम्हें जरूर बचाऊंगा एंड तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी अपने घर पे आता है और एडा को कॉल करके बताता है कि पांच दिन के लिए वो यहाँ से बाहर जा रहा है एंड उसकी जितनी भी मीटिंग्स है वो सारी एडा को हैंडल करनी पड़ेंगी। वेल एडा के लिए तो बर्डन था, लेकिन क्या करें, करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं टॉमी को, जो कि एजमे की गैंग के पास पहुंच जाता है और उनसे कहता है कि मुझे एजमे से मिलना है, मैं यहाँ पे कोई लड़ाई झगड़ा करने नहीं आया। वो सभी उस पर गन पॉइंट कर देते हैं और कहते हैं कि यहाँ पे कोई एजमे नहीं है। तभी टॉमी थोड़े से पैसे निकालता है और पीछे से एजमे बाहर आती है। वो उन पैसों को ले लेती है और टॉमी से कहती है कि अपनी गन अंदर रखो बिकॉज यहाँ पे कई बच्चे हैं। टॉमी कहता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी। एजमे कहती है कि तुम्हें लगता है कि मैं लीडर हूँ, तुम्हें लीडर से परमिशन लेनी होगी। इस पर टॉमी कहता है कि तुम्हें देख के तो यही लगता है कि तुम ही लीडर हो। फिर एजमे सभी को यहाँ से जाने के लिए कहती है और जाके एक पत्थर पे बैठ जाती है। टॉमी उसके पास आता है और उसे सब कुछ एक्सप्लेन करता है। एक्चुअली उसका मानना यह है कि रूबी को किसी ने कर्ज दिया है और ये कर्ज निकालने में एजमे ही उसकी हेल्प कर सकती है। एजमे कहती है कि तुम पॉली से इस बारे में क्यों नहीं कहते? टॉमी कहता है कि पॉली की डेथ हो चुकी है। टॉमी चाहता है कि एजमे उसकी हेल्प करे और बदले में टॉमी उसे पैसे देने वाला है, लेकिन एजमे उसकी हेल्प करने से मना कर देती है, इसीलिए टॉमी को गुस्सा आ जाता है और वो यहाँ से जाने लगता है। लेकिन जब वो अपनी कार में बैठता है तो उसकी कार स्टार्ट नहीं होती। इससे हमें पता चलता है कि एजमे ने उसकी कार का प्लग निकाल लिया। एजमे उसे प्लग दिखाती है और कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलने वाली हूँ। फिर एजमे उस प्लग को लगाती है और टॉमी के साथ बैठ जाती है। वो टॉमी से कहती है कि देखो मैं रूबी को ठीक नहीं कर सकती, लेकिन मैं एक ऐसी जगह जानती हूँ जहाँ पे मरे हुए लोगों को जिंदा किया जा सकता है। अब टॉमी एजमे के साथ यहाँ से निकल जाता है। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं एडा को, जो कि डायना के पास जाती है मीटिंग के लिए एंड यहाँ पे डायना उससे बात करने लगती है। एक्चुअली डायना को टॉमी पे क्रश था, तो वो एडा से ज्यादातर टॉमी की बातें कर रही थी। वो कहती है कि टॉमी आखिर यहाँ पे क्यों नहीं आया। एडा उसे एक्सप्लेन करती है कि टॉमी यहाँ पे नहीं आ पाया, लेकिन वो एडा को काइंड ऑफ टॉन्ट मारने लगती है। एडा भी पीछे नहीं हटती एंड हर बात का सैवेज रिप्लाई देती है। तभी वहाँ पे बाकी सारे लोग भी आ जाते हैं, लाइक नेल्सन, मॉजली, सभी लोग। और यहाँ पे नेल्सन एडा से पूछता है कि आखिर टॉमी यहाँ पे क्यों नहीं आया। एक्चुअली इस टाइम पे अगर फीमेल्स कोई मीटिंग अटेंड करें तो उन्हें इतना भाव नहीं मिलता था। एडा बताती कि टॉमी की बेटी बीमार है, इसीलिए वो यहाँ पे नहीं आ पाया। इसमें नेल्सन कहता है तो उस बेटी की माँ नहीं है क्या? ये सुन के डेफिनेटली एडा को गुस्सा आ जाता है और वो कहते है कि चिंता मत करो, नेक्स्ट टाइम से टॉमी ही मीटिंग अटेंड करने वाला है एंड नेक्स्ट टाइम से तुम्हें टॉमी के पास जाना पड़ेगा, मतलब कि टॉमी के घर पे मीटिंग होगी। एक्चुअली यहाँ पे सबसे ज्यादा पावर शेल्बी फैमिली के पास है। यहाँ पे जब वाइन चूज करने का टाइम आता है तो एडा आयरिश प्रेफर करती है और कहती है कि टॉमी होता तो वो भी आयरिश लेता। यहाँ पे इनकी कुछ खास मीटिंग तो नहीं हो पाती, लेकिन वो सभी एडा को काइंड ऑफ नीचे दिखाने की कोशिश कर रहे थे, बट एडा भी किसी से कम नहीं है, वो उन सभी का मुंह तोड़ जवाब दे रही थी। एडा नेल्सन की पोल भी खोलने लग जाती है। वो कहती है कि मैंने भी सुना था कि तुमने अपने भाई और बहन को मार दिया था। ये सुन के नेल्सन की बोलती भी बंद हो जाती है। इनके बीच में बिजनेस की बातें हो रही थी और तभी मोजली एडा को टोक देता है। इस पे एडा गुस्सा होते हुए मोजली से कहती है कि जब भी मैं कुछ बोलूं मुझे बीच में मत टोकना। वेल यहाँ पे एडा इतना खुल के इसलिए बोल पा रही है क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, शेल्बी सबसे ज्यादा पावरफुल है इन सब में से। इसके बाद हम देखते हैं कि एडा जाती है टॉमी के ऑफिस में और यहाँ पे उसे एक डायरी मिलती है जहाँ पे सारा काम लिखा था कि टॉमी के यहाँ पे आने से पहले एडा को क्या क्या करना है। इसके बाद एडा Peaky Blinders के एक बंदे के पास जाती है और उसे कहती है कि यार्ड में कुछ लोग हमारा ओपियम चोरी कर रहे हैं एंड तुम्हें पता लगाना है कि ये कौन है, जाओ और साथ में आर्थर को भी ले जाना। यहाँ पे वो लड़का थोड़ा सा कूल बनने की ट्राई कर रहा था एडा के सामने, लेकिन एडा उसकी छुट्टी कर देती है। अब है तो शेल्बी खून ना। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि एडा गैरिसन पब आती है और यहाँ पे आती वो मिलती है लिजी से। एडा उससे पूछती है कि आखिर टॉमी गया कहाँ पे है। लिजी उसे बताती है कि टॉमी एजमे से मिलने गया है। यहाँ पे एडा समझ जाती है कि टॉमी वहाँ पे क्यों गया है। वो बताती है कि टॉमी एजमे से श्राप वगैरह की बातें करने के लिए गया है। इस पे लिजी गुस्सा हो जाती है और कहती है कि हम 1933 में जी रहे हैं एंड टॉमी अभी भी श्राप जैसी चीजों पे यकीन करता है। डॉक्टर्स ने बताया कि उसे टीबी है एंड पता नहीं टॉमी वहाँ पे क्या करने गया है। यहाँ पे लिजी बहुत ही अकेला फील कर रही थी क्योंकि गाइस 1933 में टीबी का इलाज नहीं आया था और यहाँ पे लिजी को काइंड ऑफ पता था कि रूबी को वो जल्दी खोने वाली है एंड जिस टाइम पे टॉमी को उसके पास होना चाहिए वो यहाँ पे नहीं है। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं आर्थर को जो कि रेडी हो रहा था because he is back in business. वो इजाया के साथ उसी आदमी के पास जा रहा था जो कि उनका ओपियम चोरी कर रहा है। वो लोग बड़ी स्वैग में लिवरपूल जाते हैं और यहाँ पे वो आए थे बुरी तरह मारपीट करने। आर्थर यहाँ पे बैठे लोगों को मारता, तभी उनका हेड सामने आता है और आर्थर कहता है कि अच्छा तू हमारा ओपियम चुरा रहा है। यहाँ पे आर्थर आया तो उसे मारने था, लेकिन वो आदमी आर्थर को काइंड ऑफ मैनिपुलेट कर लेता है बिकॉज डेफिनेटली लिंडा के जाने के बाद से आर्थर बहुत ही ज्यादा बदल गया और वो अपनी इस गम को भुला पाता इससे पहले पॉली भी मर गई। वो आदमी आर्थर से कहता है कि अब तुम ही हो जो खुद की हेल्प कर सकते हो। I know तुम्हारे साथ बहुत कुछ बुरा हुआ, तुम्हारी पूरी फैमिली तुम्हें छोड़ गई, तुम पहले क्या थे और देखो अब क्या हो, लेकिन आर्थर तुम खुद ही खुद को बचा सकते हो और कोई भी इसमें तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकता। ऐसी वो काफी ज्यादा इमोशनल बातें करता है आर्थर से, जिसके बाद आर्थर भी बिल्कुल पिघल जाता है। यहाँ पे इजाया बोलता है कि ऐसी बातें करने से ये मत सोचना कि तुम बच जाओगे। वो आदमी कहता है कि तुम मुझे मारने आए हो तो मुझे मार लो, लेकिन आर्थर मेरी बात मानो, तुम ही हो जो खुद की हेल्प कर सकते हो, इसके अलावा कोई भी तुम्हें नहीं बचा सकता। तभी इजाया उस आदमी को पंच करता है और वो आदमी आर्थर से कहता है कि कम ऑन आर्थर, चलो मारो मुझे। लेकिन आर्थर यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो चुका था और वो इजाया से कहता है कि तुम मेरे ऑर्डर के बिना कुछ नहीं करोगे। आर्थर उस आदमी को कुछ नहीं करता और सभी को लेके यहाँ से निकल जाता है। मतलब कि गाइस हम देख सकते हैं कि आर्थर के कैरेक्टर में कितना ज्यादा चेंज आ चुका है। ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं टॉमी को एंड यहाँ पे वो एजमे के साथ एक जगह पे पहुंचता है और एजमे उसे बताते हैं कि आगे का सफर हमें पैदल तय करना पड़ेगा। वेल यहाँ पे घोड़े भी थे तो टॉमी उन घोड़ों के सहारे यहाँ से जाने की सोचता है और यहाँ पे वो एक रस्सी भी रख लेता है एंड एजमे से कहता है कि तुमने मेरा वैसे ही बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट कर दिया है, लेकिन जो तुमने बताया अगर वो सब कुछ सच नहीं है तो मैं तुम्हें फांसी पे चढ़ा दूंगा। लेकिन एजमे बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट थी कि वो जहाँ पे टॉमी को लेके जाएगी वो जगह डेफिनेटली काम करने वाली है। इसके बाद वो लोग यहाँ पे पहुंचते हैं और ये बस एक कब्रिस्तान था। टॉमी एजमे से पूछता है कि आखिर तुम मुझे यहाँ पे क्यों लेके आई। टॉमी को लग रहा था कि उसका सारा टाइम वेस्ट हो गया, लेकिन एजमे उससे कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है और एजमे जो चीज टॉमी को बताती है ये समझने के लिए हमें थोड़ा पास में जाना पड़ेगा। तो season 3 में आपको याद ही होगा कि ग्रेस की डेथ हो गई थी एंड इसका रीजन ये था कि टॉमी ने ग्रेस को वो कर्स सफायर पहनाया। इसके बाद टॉमी उस सफायर को लेके एक लेडी के पास गया था यह चेक करने के लिए कि वो सफायर कर्ज है या नहीं, और उस लेडी ने लालच में आकर टॉमी से ये कहा कि नहीं ये सफायर कर्ज नहीं है, क्योंकि इसके बाद वो सफायर उस लेडी को मिलने वाला था, लेकिन असल में वो सफायर कर्ज था। उस लेडी ने वो सफायर ले तो लिया, लेकिन जब उसकी बेटी 7 साल की हुई तो उसने अपनी बेटी को खो दिया। इसके बाद उस लेडी ने टॉमी को कर्ज दिया कि जब टॉमी का चाइल्ड भी 7 साल का होगा तो उसकी डेथ भी हो जाएगी।
इसी वजह से रूबी को ये कर्ज लग गया और अगर वो इस कर्ज को मिटाना चाहता है तो उसे उस लेडी को ढूंढना पड़ेगा एंड वो लेडी ही है जो इस कर्ज को वापस ले लेगी। ये सब कुछ एस्मे टॉमी को एक्सप्लेन करती है एंड अब टॉमी एस्मे से कहता है कि प्लीज उस लेडी को ढूंढ निकालो, तुम जो कहोगी मैं तुम्हें दूंगा, तुम जितना पैसा चाहोगी मैं तुम्हें उतना पैसा दूंगा। इस पे एस्मे उस लेडी को ढूंढने के लिए मान जाती है और कहती है कि मुझे गोल्ड चाहिए। टॉमी कहता है कि मैं तुम्हें गोल्ड दूंगा और जितना बोलोगी उतना दूंगा, तुम बस उस लेडी को ढूंढ निकालो। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि टॉमी वापस से उस हॉस्पिटल में जाता है और वो रूबी को बचाने की पूरी तैयारी कर चुका था। उसे उस लेडी का एड्रेस भी मिल गया था, लेकिन यहाँ पे आते वो देखता है कि लिजी बाहर बैठी है। लिजी जैसी टॉमी को देखती है तो वो टॉमी पे गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आखिर तुम कहाँ पे थे। अब इससे पहले कि टॉमी उसे बताता कि रूबी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, लिजी पहले ही उसे बता देती है कि रूबी मर चुकी है। जी हाँ गाइस, टॉमी की बेटी रूबी जिसको बचाने के लिए वो इतनी मेहनत कर रहा था वो मर चुकी है। ये सुनकर टॉमी बिल्कुल टूट जाता है एंड ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अब तीन एपिसोड्स और बाकी है और एपिसोड नंबर फोर देखने के लिए डेफिनेटली आप लोग बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होंगे। तो एपिसोड नंबर फोर को भी मैं बहुत ही जल्दी आपके सामने लाने वाला हूँ। Well if you enjoy this one then make sure to hit the like button, press the subscribe button if you new on the channel, share it as much as you can, and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, peace up. What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders season 6 episode number 4 के बारे में। इससे पहले के सभी एपिसोड्स एंड सीजन्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं एंड अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, साथ ही प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, आप जाके एंजॉय कर सकते हैं। So now without wasting some time anymore, let's start the explanation of episode number 4। Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि यहाँ पे रूबी का फ्यूनरल चल रहा है, because as you know last episode में हमें पता चला था कि रूबी मर चुकी है। अब यहाँ पे सभी लोग बहुत ही ज्यादा दुखी होते हैं एंड टॉमी भी अंदर से बुरी तरह टूट गया होता है। वो आर्थर से कहता है कि तुम जाके मेरे लिए स्पीच दो, लेकिन आर्थर से तो खुद ही की हालत नहीं संभल रही, इसीलिए टॉमी को खुद ही स्पीच देनी पड़ती है। एंड वो बोलता है कि ये जगह रूबी की फेवरेट जगह थी एंड इसीलिए हम रूबी का फ्यूनरल यहीं पे कर रहे हैं। यहाँ पे हम साफ देख सकते हैं कि टॉमी कितना ज्यादा पछतावे में है एंड जब वो रूबी को जलाने के लिए जाता है तो लिजी उसे रोक लेती है एंड कहती है कि मैं एक बार रूबी को वापस देखना चाहती हूँ। इसके बाद टॉमी लिजी को रूबी के पास लेके जाता है एंड साथ ही वो लिजी से कहता है कि रूबी की मौत का बदला मैं लेके रहूंगा। इससे लिजी को पता चल जाता है कि इसके पीछे जरूर किसी का हाथ है। अब टॉमी बहुत ही ज्यादा गुस्से में निकल जाता है फॉरेस्ट की तरफ एंड यहाँ पे जिस लेडी ने रूबी को कर्ज दिया था वो उसे मार देता है एंड साथ ही और भी कई लोगों को मार देता है। इसके बाद वो एक पेड़ के पास जाके रोने लगता है एंड शायद हम इस पूरी सीरीज में पहली बार टॉमी को रोते हुए देखते हैं। इसके बाद टॉमी वापस जाने लगता है एंड तभी यहाँ पे आ जाती है लिजी। अब आप लोग सोचेंगे कि लिजी का यहाँ पे क्या काम है, तो जैसा लास्ट एपिसोड में आपने देखा था कि लिजी ने ही टॉमी को इस लेडी के बारे में बताया था और बदले में टॉमी से गोल्ड मांगा था, तो टॉमी उसे गोल्ड दे देता है एंड यहाँ से जाने के लिए कहता है। बट लिजी टॉमी को बताती है कि जब वो फ्रांस में था तब वो एक लेडी के साथ रिलेशनशिप में था एंड वो उसके साथ फिजिकल हो गया था, इसीलिए उस लेडी के पेट में टॉमी का बेबी आ गया था, लेकिन टॉमी इस बात से पूरी तरीके से अनजान था। फिर लिजी टॉमी को वो लड़का दिखाती है एंड कहती है कि अब इसकी मॉम की डेथ हो चुकी है और ये लड़का चोर बन चुका है, लेकिन इसका ड्रीम है तुम्हारे जैसी लाइफ जीना। वो टॉमी से कहती है कि तुमने भले ही एक बेटी खो दी है लेकिन भगवान ने उसके बदले में तुम्हें ये बेटा दिया है। और टॉमी सबसे बहुत ही ज्यादा थक चुका था, इसीलिए वो कहता है कि मुझे बेटा नहीं चाहिए एंड वो यहाँ से निकल जाता है। इसके बाद टॉमी अपने घर पे जाता है और यहाँ पे उसका वेट कर रही थी लिजी। वो टॉमी पे बहुत ही ज्यादा गुस्सा करती है एंड कहती है कि मुझे पता है कि तुम फॉरेस्ट गए थे उस लेडी को मारने के लिए। एक्चुअली लिजी को ये चीज बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है कि टॉमी लोगों को मारता जा रहा है। वेल देखा जाए तो टॉमी ने अपनी बेटी की मौत का बदला तो ले लिया था, लेकिन यहाँ पे लिजी उससे बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गई थी। इसके बाद टॉमी जाता है अपने ब्रदर आर्थर के पास एंड यहाँ पे वो देखता है कि हमेशा की तरह आर्थर नशे में धुत है। हाल ही में आर्थर ने नशा करना छोड़ा था, लेकिन जब से रूबी की डेथ हुई है आर्थर बस पीता जा रहा है। यहाँ पे वो वेट कर रहा था एक और ग्लास के भरने का। अब टॉमी आर्थर के पास बैठ जाता है और उससे कुछ बातें करने लगता है। वो आर्थर से कहता है कि याद है जब हम छोटे थे तो कैसे मैंने तुम्हें मारा था। आर्थर कहता है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था, मैंने तुम्हें मारा था और तुम बहुत दिन तक रोए थे। इस पर टॉमी कहता है कि तुम्हें याद नहीं है, मैंने तुम्हें मारा था। फिर टॉमी उससे कहता है कि तुम मुझसे जान पूछ के हारा करते थे एंड हमेशा तुम मेरे सामने एक ढाल बन के खड़े रहे, तुमने किसी को भी मुझे नुकसान पहुंचाने नहीं दिया। जी हाँ गाइस, यहाँ पे इन भाइयों के बीच में बहुत ही प्यारी बातें हो रही थी एंड यहाँ पे टॉमी फाइनली चार साल बाद वाइन को टेस्ट करता है। वो आर्थर से कहता है कि तुम ये सब कुछ छोड़ो और मेरे साथ चलो। एक्चुअली टॉमी के पास आर्थर के लिए कुछ काम है एंड इसके बाद उन्हें कोई काम नहीं करना पड़ेगा, वो एक खुशहाल जिंदगी जी सकते हैं। वो अलग बात है कि हर सीजन में यही सुनने को मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी के घर पे मोजली, डायना, जैक नेल्सन और आईआरए की कैप्टन आ जाते हैं। वेल यहाँ पे वही मीटिंग कंटिन्यू होने वाली है जो कि एडा ने बीच में छोड़ दी थी। यहाँ पे जैक नेल्सन आईआरए की कैप्टन को कहता है गाना गाने के लिए, लेकिन वो गाना नहीं गा रही थी क्योंकि रिसेंटली रूबी की मौत हुई है एंड ये लोग उससे गाना गवा रहे हैं। लेकिन थोड़ा फोर्स करने के बाद वो गाना गाने लग जाती है। ऑन the other hand हम देखते हैं एडा को जो कि अपने बेटे के साथ बैठी होती है एंड तभी एक पत्थर उसके पास आता है जिसके ऊपर लिखा था नो ब्लैक। ऐसा इसलिए because as you know उसका रिलेशन था एक ब्लैक के साथ एंड यहाँ पे ब्लैक और व्हाइट्स के बीच में काफी घमासान युद्ध चल रहा है। लेकिन एडा टॉमी से कम है क्या, वो नीचे जाती है और उन सभी को ठीक कर देती है। ऑन the other hand हम देखते हैं आर्थर को जो कि उसी शॉप में जाता है, लेकिन वो शॉप वाले उसे ओपियम नहीं दे रहे थे तो वो उनसे झगड़ा करके ओपियम ले लेता है एंड फिर रोड पे ही खड़े होकर नशे करने लगता है। मतलब आर्थर नहीं सुधरने वाला। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी फाइनली मीटिंग के लिए नीचे आ जाता है एंड यहाँ पे उनके बीच डिस्कशन स्टार्ट हो जाती है। मोस्टली कहते हैं कि प्रेसिडेंट के साथ उसके अच्छे रिलेशन है, इसलिए मीटिंग में जो कुछ भी डिस्कस होगा वो प्रेसिडेंट को बताने वाला है एंड इससे टॉमी को कोई दिक्कत नहीं है। वहीं आईआरए की कैप्टन बताती है कि उसके जर्मन गवर्नमेंट के साथ अच्छे रिलेशन है एंड वो उनके साथ वेपन सप्लाई कर सकती है। इसमें जैक नेल्सन का कहना था कि वो उसे वेपन सप्लाई करे और उसके बदले में वो उन्हें बॉस्टन के अंदर एंट्री दे देगा, जिससे कि वो लोग ड्रग सप्लाई कर पाएंगे। और फाइनली सब कुछ डिस्कस होने के बाद मोस्टली टॉमी से कहता है कि तुम एक सोशलिस्ट हो एंड हम सभी नाजी गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, तो हम तुम पे कैसे बिलीव करें कि तुम हमें धोखा नहीं दोगे। इस पे टॉमी खड़ा होता है और नाजी सल्यूट करता है, जिसके बाद उन सभी को उस पर भरोसा हो जाता है। लेकिन मीटिंग के दौरान टॉमी रूबी की चेयर को देखता जा रहा था। जी हाँ गाइस, उसे रूबी की बहुत ही ज्यादा याद आ रही है। इसके बाद टॉमी बाहर जाता है और अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए फायरिंग करने लग जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग हम देखते हैं कि टॉमी चर्चिल को लेटर लिख रहा था और जब लिजी यहाँ पे आती है तो वो देखती है कि उसने रूबी की चेयर को जला दिया। लिजी समझ जाती है कि टॉमी को उसकी बहुत ही ज्यादा याद आ रही थी और इसीलिए उसने ये स्टेप उठाया। वो टॉमी को सपोर्ट दिखाती है एंड टॉमी उससे कहता है कि बस ये लास्ट काम और इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा।
लेकिन डेफिनेटली लिजी को उसकी बातों पे कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि वो हर बार ऐसा ही कहता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी पार्लियामेंट ऑफिस में जाता है और यहाँ पे उसे किसी का कॉल आता है और उसे पता चलता है मोजली और जीना के अफेयर के बारे में। टॉमी तुरंत जीना के घर पे पहुंचता है और यहाँ पे वो मोजली को जाता हुआ देख लेता है। अब टॉमी जीना के पास जाता है और जीना उससे कहती है कि तुम्हें ये एड्रेस कैसे मिला। टॉमी कहता है कि मुझे सारी खबरें मिल जाती है। तो अब टॉमी को पता चल गया था जीना और मोजली के अफेयर के बारे में एंड यहाँ पे जीना उससे रिक्वेस्ट करती है कि वो माइकल को इसके बारे में ना बताए। टॉमी कहता है कि ठीक है, मैं माइकल को नहीं बताऊंगा, बट इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा। वो बताता है कि मोजली जर्मनी जाने वाला है गवर्नमेंट के साथ फ्यूचर पॉलिटिक्स के बारे में डिस्कशन करने के लिए एंड वो ये बात जानता है कि जीना भी उसके साथ जाएगी। तो टॉमी चाहता है कि वहां पे जो कोई भी बात हो जीना उसे बता दे और वो कहता है कि मैं लोगों का दिमाग पढ़ने में बहुत ही ज्यादा माहिर हूँ एंड अगर तुम झूठ बोलोगी तो डेफिनेटली मुझे पता चल जाएगा। अब ना चाहते हुए भी जीना को उसकी बात माननी पड़ती है एंड टॉमी यहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी के पास एक लेटर आया होता है जो कि भेजा था डॉक्टर हेलफोर्ड ने। उसमें लिखा था कि उसे ट्यूबरक्लोमा हो चुका है एंड वो बस कुछ ही दिनों का मेहमान है। नेक्स्ट डे वो डॉक्टर को बुला लेता है एंड उसे सारी डिस्कशन करने लगता है। डॉक्टर कहता है कि जब हमने तुम्हारा टेस्ट किया था तो उस टाइम पे तुम्हारी सारी रिपोर्ट्स नहीं आई थी, लेकिन फाइनली हमें पता चल गया है कि तुम्हें ट्यूबरक्लोमा है जो कि बहुत जल्द तुम्हारी जान ले लेगा। लेकिन टॉमी उसे बस इतना पूछता है कि मेरे पास कितना टाइम बाकी है। डॉक्टर कहता है कि तुम्हारे पास ज्यादा टाइम नहीं है। फिर भी टॉमी उसे नंबर मांगता है कि मेरे पास कितना टाइम है। तब यहाँ पे लिजी आ जाती है और टॉमी ऐसे रिएक्ट करने लगता है कि यहाँ पे कुछ हो ही नहीं रहा। टॉमी उसे कहता है कि मेरे पास कितना टाइम है। डॉक्टर कहता है कि तुम्हारे पास 18 मंथ्स है। फिर टॉमी उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है और लिजी उसे पूछती है कि आखिर वो डॉक्टर किस बारे में बात कर रहा था। टॉमी कहता है कि वो रूबी के बिल की बात कर रहा था जो कि मुझे पे करना है। जी हाँ, टॉमी किसी को भी पता नहीं चलने देना चाहता कि उसे ट्यूबरक्लोमा है, क्योंकि अगर इस बारे में सबको पता चल गया तो डेफिनेटली सब लोग टॉमी को कमजोर समझने लग जाएंगे। तो finally this episode ends here. जल्दी मिलते हैं आपसे एपिसोड नंबर 5 में। And if you enjoy this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new on the channel. Share it as much as you can and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, peace up. What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders Season 6 episode number 5 के बारे में। इससे पहले के सभी सीजन्स एंड एपिसोड्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट रेडी है, जाके एंजॉय कर सकते हैं। So now without wasting my time anymore, let's start explanation of episode number 5। Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं टॉमी को, जो कि एक शॉप पे जाता है और ये वही शॉप है जहां से आर्थर ओपियम लेता है। टॉमी अपने साथ एक बैग लाया था और वो उन लोगों को बताता है कि इस बैग के अंदर बॉम्ब है एंड उसका टाइमर ऑन है, मतलब कि वो बॉम्ब किसी भी टाइम फट सकता है। इससे वो लोग बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं एंड यहाँ पे टॉमी उनसे कहता है कि मैंने तुम्हें मना किया है कि आर्थर को ओपियम नहीं देना है, तो आखिर हर बार तुम उसे क्यों ओपियम सप्लाई करते हो। वो लोग बताते हैं कि उन्होंने आर्थर को ओपियम देने से मना कर दिया, लेकिन आर्थर जबरदस्ती उनसे फाइट करके ओपियम ले गया था। अब टॉमी उनसे कहता है कि अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो अब से तुम्हें ओपियम बेचना बंद करना पड़ेगा। एंड हाँ गाइस, ये लोग इलीगल तरीके से ओपियम बेचते हैं। वो लोग इसके लिए मान जाते हैं और टॉमी उनसे एक कॉन्ट्रैक्ट पे भी साइन करवा लेता है। लेकिन अभी भी वो लोग बहुत ही ज्यादा डरे हुए होते हैं क्योंकि वो बॉम्ब कभी भी फट सकता है। लेकिन उस आदमी की वाइफ अपनी खुद की लैंग्वेज में बोलती है कि ये बॉम्ब असली नहीं है। फिर टॉमी वहां से निकल जाता है और वो दोनों भी टॉमी को जाते हुए देख रहे थे। जाते हुए टॉमी उस बैग को नदी में फेंक देता है एंड यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है, यानी कि सच में इस बैग में बॉम्ब था। और ये देख के उन दोनों के होश उड़ जाते हैं। अब टॉमी अपने ऑफिसर के पास जाता है और कहता है कि अगर इन लोगों ने वापस ओपियम बेचा तो तुम इनकी शॉप को डिमोलिश कर देना। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी ने एक फैमिली मीटिंग रखवाई होती है और यहाँ पे वो इंट्रोड्यूस करता है ड्यूक को। जी हाँ, उसका रिसेंटली मिला हुआ बेटा। वो सभी को बताता है कि मैं जब फ्रांस में था तब एक लेडी के साथ मैं रिलेशनशिप में आ गया था और इसी दौरान ये पैदा हो गया। अब इसकी मॉम तो मर चुकी है एंड मुझे ये कल ही मिला है। और ये सब सुन के सभी का मुंह देखने लायक था। वेल लिजी को इस चीज से बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि रिसेंटली उनकी बेटी की डेथ हुई है और टॉमी एक और बेटा लेके आ गया। यहाँ पे हम देखते हैं कि फिन की भी शादी हो चुकी है एंड आर्थर ड्यूक के साथ मस्ती मजाक करना चालू कर देता है। टॉमी आर्थर से कहता है कि ड्यूक को Peaky Blinders में शामिल होने के लिए खुद को साबित करना पड़ेगा एंड इसी के साथ साथ वो सभी को ये भी बताता है कि आर्थर अब नया इंचार्ज है। इसके बाद हम देखते हैं कि आर्थर और ड्यूक साथ में जा रहे होते हैं और यहाँ पे आर्थर ड्यूक को ताने मारने लगता है। वो कहता है कि ना तो तुम ड्रिंक करते हो, ना तुम लड़ाई कर सकते हो, ना तुम गन चला सकते हो, ना तुम पढ़ सकते हो, तो आखिर तुम कर क्या सकते हो। ड्यूक कहता है कि मैं टाइम बता सकता हूँ। इस पे आर्थर उसका मजाक उड़ाने लगता है और कहता है कि क्या हम तुम्हें बस टाइम बताने के लिए अपने साथ रखें। इतने में ड्यूक आर्थर से टाइम पूछ लेता है और आर्थर अपनी वॉच ढूंढने लग जाता है। फिर ड्यूक रिप्लाई देता है कि देखो मैं आपका ये टाइम बचा सकता हूँ। ये सुन के आर्थर उससे काफी ज्यादा इंप्रेस हो जाता है एंड उन दोनों के बीच की बॉन्डिंग भी काफी अच्छी बन रही थी। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी चर्च जाता है और यहाँ पे उससे मिलती है लिंडा। एक्चुअली लिंडा ने एक फाउंडेशन खोला है एंड टॉमी कहता है कि मैं तुम्हारे फाउंडेशन में टेन थाउजेंड यूरो डोनेट करना चाहता हूँ, लेकिन बदले में टॉमी चाहता है कि वो वापस आर्थर के पास आ जाए क्योंकि आर्थर बहुत ही ज्यादा टूटता जा रहा है और उसके नशे की लत को छुड़ाने का शायद यही तरीका है। लिंडा के जाने के बाद से आर्थर बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुका है एंड टॉमी लिंडा से वापस आर्थर के साथ रहने के लिए कहता है। लिंडा कहती है कि तुम्हारे कहने पे मैं आर्थर के साथ तो रह लूंगी but not as a wife, मतलब कि वो आर्थर को सपोर्ट करेगी, उसे एनकरेज करेगी, मोटिवेट करेगी, उसका ध्यान रखेगी, लेकिन वो सारे काम नहीं करेगी जो एक वाइफ करती है। और टॉमी इस बात के लिए मान जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी लिवरपूल आया होता है और यहाँ पे वो उस आदमी को थैंक यू कहता है जिसने कि आर्थर को मोटिवेट किया था। जी हाँ गाइस, ये वही आदमी है जिसको आर्थर मारने के लिए आया था, लेकिन इस आदमी ने मोटिवेशन देनी चालू कर दी और आर्थर इसे नहीं मार पाया। इसके बाद टॉमी उसे कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ काम है और अगर तुम मेरे साथ काम करते हो तो मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा। इस पे आदमी टॉमी से कहता है कि आखिर तुम्हें ये सब करके क्या मिलता है, तुम एक नॉर्मल इंसान की तरह क्यों नहीं जी सकते। फिर टॉमी उस पर गन पॉइंट करता है और कहता है कि क्योंकि मेरा शौक है और मैं किसी से भी नहीं डरता, मैं जब चाहूं जो चाहूं कर सकता हूँ। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं कि फिन आर्थर के पास आता है और कहता है कि हमारा एक रेफरी बहुत ही ज्यादा रिलीजियस है एंड वो मैच फिक्सिंग करने से मना कर रहा है। इस पे आर्थर कहता है कि उसको यहाँ पे लेके आओ, लेकिन सच में इस आदमी पे बहुत ही ज्यादा दम था। वो आर्थर से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे मार के शांत कर सकते हो, तुम जितना चाहे मुझे मार लो, मैं तुमसे डरने वाला नहीं हूँ। अब आर्थर समझ जाता है कि इसका कुछ भी नहीं होने वाला एंड अब उन्हें फाइनली इसे मारना ही पड़ेगा। लेकिन आर्थर ऐसा खुद नहीं करता और अपने किसी आदमी से नहीं करवाता, बल्कि वो बिली को ये सब करने के लिए कहता है, क्योंकि अभी तक बिली बिल्कुल शरीफ आदमी बन के बैठा था और खुद को Peaky Blinders से अलग मानता था। बिली ऐसा करना तो नहीं चाहता था, लेकिन आर्थर उसे फोर्स करते हुए रेफरी को मरवा देता है एंड इसके बाद वो बिली को मोटिवेशन देता है क्योंकि उसने पहला मर्डर किया है। लेकिन बिली के दिमाग में इसका बहुत ही ज्यादा गहरा असर पड़ा होता है और यहाँ पे वो अकेला बैठा होता है। तभी उसके पास जैक नेल्सन आता है और उससे पूछता है कि तुम्ही ने मोजली को मरवाने के लिए टॉमी की हेल्प करी थी, लेकिन बिली इस चीज के लिए मना कर देता है और जैक नेल्सन ब्लेड से उसकी उल्टी चीज पकड़ लेता है। या you guess it right. वो उसे कहते हैं कि तुम्हें आर्थर को मरवाने में मेरी हेल्प करनी होगी एंड अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो हम तुम्हें मार देंगे। ये सुन के बिली मान जाता है और जैक नेल्सन यहाँ से निकल जाता है। एंड डेफिनेटली यार बिली का पेन हम सारे मर्द फील कर सकते हैं। इसके बाद हम आर्थर को देखते हैं जो कि अपने घर आता है और घर पे आते ही उसे लिंडा मिलती है एंड लिंडा को देख के वो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है। वो लिंडा से माफी मांगता है एंड लिंडा भी उसे माफ कर देती है। On the other hand Tommy Birmingham आया होता है और यहाँ पे चार्ली ड्यूक को टॉमी के पास लाता है और कहता है कि बैटिंग शॉप से पैसे चुरा के भाग रहा था। इस पे टॉमी उसे पैसे देता है और कहता है कि जाओ, तुम्हें जहाँ जाना है तुम जा सकते हो। तो ड्यूक कहता है कि मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे यहीं पे रहना है। वो कहता है कि मुझे बैटिंग शॉप पे रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वहां पे मैं बहुत ही ज्यादा बोर होता हूँ। एक्चुअली ड्यूक को यहाँ पे रहना पसंद है। तो टॉमी ड्यूक से कहता है कि अब तुम्हें थोड़ा रिस्पॉन्सिबल बनना पड़ेगा बिकॉज आगे जाके मैं अपना बिजनेस तुम्हें देने वाला हूँ। इस पे ड्यूक कहता है कि तुम्हारा एक और बेटा है तो आखिर तुम मुझे अपना बिजनेस क्यों दोगे? तो टॉमी कहता है कि मेरे बिजनेस के दो साइड है, एक लाइट साइड एक डार्क साइड। तो ड्यूक कहता है कि क्या मुझे डार्क साइड मिलेगा? इस पर टॉमी कहता है कि ये डिपेंड करेगा कि आगे जाके तुम दोनों कौन सा पाथ चूज करते हो। ये सब कह के टॉमी यहाँ से निकल जाता है। अब टॉमी जाता है मोजली की वाइफ डायना से मिलने। यहाँ पे उसे बताता है कि वो एक कैनाल बनाने वाला है जो कि लंदन और लिवरपूल को आपस में कनेक्ट करेगी। वो कहता है कि मुझे अभी पैसों की सख्त जरूरत है, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी बिजनेस में हेल्प करो। डायना इस बात के लिए मान जाती है, लेकिन वो चाहती है कि सब कुछ बैलेंस रहे। वो टॉमी से कहती है कि तुम्हारी वाइफ मेरे फ्यूचर हस्बैंड के साथ सोई थी, so I also want to sleep with you. जी हाँ, वो टॉमी के साथ फिजिकल होना चाहती है। अब यहाँ पे टॉमी को दिख रही थी एक अपॉर्चुनिटी। एक्चुअली मोजली टॉमी को हमेशा से छेड़ता रहता था बिकॉज वो उसकी वाइफ यानी कि लिजी के साथ सो चुका है। तो यहाँ पे टॉमी को हमेशा झुकना पड़ता था। तो टॉमी सोचता है कि अगर वो डायना के साथ सो जाएगा तो हिसाब बराबर हो जाएगा एंड अगर मोजली उसे छेड़ता है तो टॉमी भी उसे करारा जवाब दे सकता है। तो वो उसकी ये बात मान लेता है। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी को बहुत ही बुरी तरह हेलुसिनेशन हो रहे हैं। वैसे तो टॉमी सीजन वन से हेलुसिनेट करता आ रहा है, लेकिन इस बार ये कुछ ज्यादा ही भयानक था। टॉमी को कुछ लोगों की लाशें दिखती हैं। इसके बाद हम देखते हैं माइकल को जो कि सो रहा था एंड उसके सपने में आती है आंट पॉली। जी हाँ गाइस, इस सीजन में भी हमने आंट पॉली को देख ही लिया। आई गेस इनके मरने से पहले ये शॉट ले लिए थे। यहाँ पे आंट पॉली माइकल को बताती है कि हमारी फैमिली में सिविल वॉर होने वाली है और तुम्हारे और टॉमी के बीच में से कोई एक मरने वाला है। इसके बाद हम देखते हैं टॉमी को और यहाँ पे जैक नेल्सन उसके पास आता है मीटिंग करने के लिए। एक्चुअली यहाँ पे टॉमी ने जैक नेल्सन के साथ एक मीटिंग रखी थी। लिजी भी उनके साथ बैठी हुई थी और यहाँ पे उनके बीच डिस्कशन होता है कि ये लोग अमेरिका जाने वाले हैं। लिजी यहाँ पे टॉमी को अमेरिका जाने से मना करती है और टॉमी उसे बताता है कि उसे अच्छे खासे पैसे मिलने वाले हैं, इसीलिए वो जाने वाला है। लिजी कहती है कि क्या तुम अकेले जाने वाले हो? तो टॉमी कहता है कि नहीं, मेरे साथ माइकल होगा। वेल माइकल तो खुद ही टॉमी की जान का दुश्मन है। तब यहाँ पे डायना और मोजली भी आ जाते हैं। वेल टॉमी ने इन लोगों को इन्वाइट नहीं किया था, लेकिन इन लोगों को उड़ती उड़ती खबर मिली थी कि जैक नेल्सन के साथ टॉमी मीटिंग कर रहा है, तो ये लोग भी उठ के आ जाते हैं। अब यहाँ पे डायना लिजी को जलाने के लिए उसके सामने बोल देती है कि सच में तुम बहुत ही ज्यादा लकी हो जिसके साथ टॉमी हमेशा फिजिकल होता है, मेरे साथ तो बस टॉमी एक बार फिजिकल हुआ एंड मुझे सच में मजा ही आ गया। ये सुन के लिजी बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है और यहाँ से निकल लेती है। अब यहाँ पे टॉमी को बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उसने सोचा था कि वो मोजली की बोलती बंद करेगा ये बता के कि डायना उसके साथ फिजिकल हुई, लेकिन फाइनली उसे पता चलता है कि ये सब कुछ मोजली और डायना का प्लान था। अब यहाँ पे मोजली टॉमी से कहता है कि तुम न्यूज़पेपर्स में आने वाले हो एंड बहुत ही बड़े आदमी बनने वाले हो, तो शायद तुम्हें अपने लिए कोई और ढूंढ लेना चाहिए, मतलब कि तुम लिजी को छोड़ दो एंड कोई अच्छी लेडी के साथ शादी करो, क्योंकि लिजी का पास तो हम सब जानते ही हैं। यहाँ पे टॉमी को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि बिल्कुल तुमने सही कहा, लिजी मेरे जैसा आदमी डिजर्व नहीं करती, क्योंकि मैं भी तुम्हारी तरह बनता जा रहा हूँ, एक घटिया आदमी। ये सब कह के वो मोजली की बोलती बंद कर देता है। इसके बाद हम माइकल को देखते हैं जिससे मिलने के लिए एक फादर आते हैं और उसे बताते हैं कि मैं तुम्हें जेल से निकलवाने वाला हूँ और ये सब कुछ जैक नेल्सन और जीना के कहने पे हो रहा है। लेकिन उस फादर की एक डिमांड है कि माइकल को टॉमी को मारना होगा। माइकल कहते हैं कि मैं अपनी मॉम की कसम खा के कहता हूँ कि जैसे ही मैं जेल से बाहर निकलूंगा मेरा पहला टारगेट होगा टॉमी को मारना। And finally this episode ends here. So guys यहाँ पे पांच एपिसोड खत्म हो गए हैं और बस एक ही एपिसोड बाकी है जो कि होगा ना सिर्फ इस सीजन का बल्कि पूरी Peaky Blinders सीरीज का फिनाले, एंड हम उसे भी बहुत ही जल्द आपके सामने ले आएंगे। Well, if you enjoyed this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new on the channel. Share it as much as you can and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, peace up. What's up guys, welcome back to our channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Peaky Blinders Season 6 episode number 6 के बारे में। जी हाँ, इस सीजन और सीरीज के लास्ट एपिसोड के बारे में। इससे पहले के सभी सीजन्स एंड एपिसोड्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर एंजॉय कर सकते हैं। और इसके अलावा प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, go and enjoy. So now without wasting much time anymore, let's start explanation of episode number 6। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं माइकल को, जो कि अब फाइनली फ्री हो चुका है एंड उसे फ्री कराने में हाथ है जैक नेल्सन का। जी हाँ, जैक नेल्सन अब टॉमी को मरवाना चाहता है और इसीलिए उसने माइकल को फ्री करवाया, क्योंकि माइकल का यही टारगेट है टॉमी को मारना। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं कि लिजी टॉमी से बहुत ही ज्यादा गुस्सा होती है बिकॉज रूबी को मरे हुए अभी कुछ ही टाइम हुआ है और टॉमी किसी और लेडी के साथ फिजिकल होके आ गया। लिजी टॉमी से बहुत ही ज्यादा गुस्सा थी और वो कहती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी और लिजी दोनों के दोनों चार्ली के पास आते हैं और यहाँ पे लिजी चार्ली से कहती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ। चार्ली कहते हैं कि आप मुझे भी अपने साथ लेके जाओ क्योंकि डैड मेरे साथ कभी नहीं रहे। आप भले ही मेरी सगी मॉम नहीं हो लेकिन आपने मुझे मेरे डैड से ज्यादा प्यार किया है। लिजी कहती है कि तुम्हारे डैड ये अलाउ नहीं करेंगे और इस पर टॉमी चार्ल्स से कहता है कि तुम लिजी के साथ जा सकते हो, मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं रोकने वाला। इसके बाद टॉमी जाता है ड्यूक के पास और उसे वेपन सेंटर लेके जाता है। यहाँ पे उनके साथ चार्ली भी होता है और वो चार्ली से कहता है कि मैं अब ड्यूक को अपना बिजनेस थमाने वाला हूँ। जी हाँ, टॉमी का जो डार्क बिजनेस है वो अब ड्यूक संभालने वाला है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी अपने ऑफिस में होता है और यहाँ पे आर्थर भी आ जाता है। एक्चुअली आर्थर को टॉमी की रिपोर्ट्स के बारे में पता चल गया है एंड उसे ये भी पता चल गया है कि टॉमी अठारह महीनों में मरने वाला है। वो टॉमी से बहुत ही ज्यादा गुस्से में बात करता है और कहता है कि क्या इस बारे में और किसी को पता है। टॉमी कहता है कि नहीं, इस बारे में किसी को नहीं पता है। और वो ये भी कहता है कि मैं इसीलिए ये लास्ट काम फिनिश करना चाहता हूँ क्योंकि इसके बाद हमें फाइव मिलियन पाउंड्स मिलेंगे, जिससे कि मेरे जाने के बाद हमारी फैमिली को कभी भी पैसों की दिक्कत नहीं होने वाली। ये सुन के आर्थर टॉमी पे बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो टॉमी को मारने लग जाता है, लेकिन टॉमी उसे शांत करता है और कहता है कि थोड़ा बिहेव करो। फिर आर्थर जॉन की फोटो के पास जाकर रोने लग जाता है और कहता है कि तुम तो मुझे छोड़ के चले गए एंड जल्दी मैं अकेला हो जाऊंगा, बिकॉज डेफिनेटली टॉमी भी अठारह महीनों के बाद मरने वाला है। लेकिन टॉमी उसके पास आता है और कहता है कि मेरे भाई अभी मैं जिंदा हूँ एंड मरने से पहले काफी इंपॉर्टेंट काम करने हैं जिसमें मुझे डेफिनेटली तुम्हारा साथ चाहिए होगा। अब आर्थर बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो जाता है और वो टॉमी के गले लग जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टॉमी ने एक मीटिंग रखवाई होती है और वो कहता है कि इस मीटिंग में सारे खास लोग आए हैं जिन पे मैं बहुत ही ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ। टॉमी यहाँ पे अपनी भाषा में कहते हैं कि जिन लोगों को सच पता है वो शांत रहेंगे और ये बात बिली को समझ में नहीं आती। एक्चुअली टॉमी को पता चल चुका है कि बिली जैक नेल्सन से मिला हुआ है और वो आर्थर को मारना चाहता है। टॉमी कहता है कि मैं कुछ टाइम के लिए यहाँ से बाहर जा रहा हूँ और माइकल भी मेरे साथ होगा एंड यहाँ तुम मेरी विस्की के मजे ले सकते हो एंड संडे को पार्टी कर सकते हो। तो हम देख सकते हैं कि टॉमी की पहुंच कहाँ तक है। उसने पता लगा लिया कि बिली जैक नेल्सन से मिला हुआ है। इसके बाद हम देखते हैं माइकल और लिंडा को, जिन्हें कॉल आता है और उन्हें खबर मिलती है कि टॉमी यहाँ से बाहर जाने वाला है एंड आर्थर अकेला होगा, तो अगर वो चाहे तो आर्थर को मार सकते हैं। ये सब जीना माइकल को बताती है और माइकल कहता है कि मेरा टारगेट है टॉमी को मारने का। जीना कहती है कि सोचो तुमने टॉमी और आर्थर दोनों को मार दिया तो तुम शेल्बी फैमिली पे राज करोगे। ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं टॉमी को, जिससे डायना मिलने आती है एंड हमेशा की तरह वो टॉमी पे लाइन मार रही होती है, लेकिन टॉमी उसे बिल्कुल भी घास नहीं डालता और बहुत ही करारे जवाब देता है। तब यहाँ पे मोजली आता है और टॉमी को उसकी शादी का कार्ड पकड़ाता है जो कि डेफिनेटली डायना से होने वाली थी, लेकिन टॉमी कहता है कि मैं कनाडा रहूंगा तो मैं तुम्हारी शादी में नहीं आ पाऊंगा। मोजली कहता है कि तुम्हारी इच्छा है, लेकिन मैं चाहूंगा कि तुम मेरी शादी में जरूर आओ एंड अगर तुमने शादी के बाद डायना को आंख उठा के भी देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। लेकिन टॉमी को उसकी इस धमकी से कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं माइकल को, जो कि मॉर्गन आइलैंड पहुंच गया था और यहाँ पे वो सेटअप करता है टॉमी को मारने का। या दूसरी तरफ हम देखते हैं Peaky Blinders के सभी मेंबर्स को जो कि पार्टी कर रहे थे और यहाँ पे ड्यूक भी आ जाता है। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं आर्थर को, जो कि पब में अकेला बैठा होता है एंड एज यूजुअल वाइन पी रहा होता है। ड्यूक बिली और फिन को एक रूम में ले जाता है और यहाँ पे बहुत ही बुरी तरह फायरिंग करने लगता है। एक्चुअली वो उन्हें डराने की ट्राई कर रहा था एंड ड्यूक फिन को बताता है कि बिली हमें धोखा दे रहा है, लेकिन फिन बिली को अपना बहुत ही अच्छा फ्रेंड मानता है और वो ये बात मानना ही नहीं चाहता था कि बिली उसे धोखा भी दे सकता है। अब ड्यूक कहता है कि हमें ऑर्डर मिले हैं बिली को मारने के एंड ये काम तुम करोगे। वो फिन को गन देता है लेकिन फिन उसे ही शूट कर देता है। But here is the twist, Duke ने अंकल चार्ली के कहने पे स्टार्टिंग के दो चैम्बर्स खाली रखे थे। अब वो फिन को मार के साइड करता है और बिली को जान से मार देता है। फिर वो फिन से कहता है कि तुम Peaky Blinders के मेंबर नहीं हो एंड यहाँ से निकलने के लिए कहता है। फिन उससे बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि मैं तुमसे बदला लेने जरूर आऊंगा। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं आईआरए के लोगों को जो कि आर्थर को मारने के लिए आते हैं बिकॉज आर्थर यहाँ पे अकेला बैठा है। लेकिन जैसे ही वो लोग अंदर आते हैं तो उन्हें देखने को मिलता है कि ये सब कुछ आर्थर का प्लान था, मतलब कि आर्थर के लोग यहाँ पे छुप के बैठे थे जो कि उन लोगों को अपने अंडर में ले लेते हैं। अब जैसे ही वो उन्हें बाहर लेके जाते हैं एक स्नाइपर उन पे फायरिंग करने लगता है एंड ये आईआरए का ही स्नाइपर है। अब यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा फाइट सीक्वेंस देखने को मिलता है एंड फाइनली आर्थर एक जहरीली गैस छोड़ता है। यहाँ पे आईआरए के लोगों का सांस लेना मुश्किल हो गया था, लेकिन आर्थर और बाकी Peaky Blinders ने मास्क लगा लिया था। वो वन बाय वन सभी मेंबर्स को मार देते हैं और फाइनली चले जाते हैं आईआरए की कैप्टन के पास जिसने पॉली को मारा था। आर्थर कहता है कि वो पॉली थी।
आंट पॉली, जिसको तुमने मार दिया। एंड फाइनली वो उसका पत्ता भी साफ कर देता है। ऑन द अदर हैंड हम देखते हैं टॉमी को, जो कि उसी आइलैंड पे पहुंचने वाला था जहाँ पे माइकल ने उसके लिए सेटअप कर रखा है। यहाँ पे हम देखते हैं कि माइकल टॉमी की कार में बम रख देता है एंड जब टॉमी यहाँ पे आता है तो पहले तो माइकल के लोगों के साथ ड्रिंक करता है एंड फिर जब वो कार में बैठता है तो माइकल कहता है कि मैं अपनी सिगरेट भूल गया हूँ और सिगरेट लेने के बहाने वो अंदर जाता है एंड यहाँ पे ड्रिंक करने लग जाता है। एक्चुअली वो वेट कर रहा था बॉम्ब के फटने का। कुछ ही देर में बॉम्ब फट जाता है एंड फाइनली माइकल का मिशन कामयाब हो जाता है। वो जैसे ही बाहर जाके देखता है तो टॉमी यहाँ पे जिंदा खड़ा था। जी हाँ गाइस, टॉमी को कुछ नहीं हुआ। एक्चुअली टॉमी को उसका सारा प्लान पता चल गया था और उसने जॉनी डॉग को कहकर बॉम्ब वाला बैग दूसरी कार में रखवा दिया था। यहाँ पे सबसे बड़ा डाउट ये है कि टॉमी को इस सब के बारे में आखिर किसने बताया, जिसका आंसर डेफिनेटली हमें इस एपिसोड में भी नहीं मिला। तो थ्योरी यही है कि इस सब के बारे में टॉमी को जीना ने बताया होगा। अब टॉमी फाइनली माइकल को भी मार देता है और अंदर जाके खुद ड्रिंक करने लग जाता है। तभी यहाँ पे एल्फी सोलोमन आता है और टॉमी को कहता है कि तो तुमने इसे भी मार दिया। वो बताता है कि मेरी शादी हो गई है एंड शादी के बाद मैं बॉस्टन पे राज कर रहा हूँ और टॉमी के डील के अनुसार वो इस आइलैंड पे भी राज करने वाला है। और यहाँ पे उनके बीच एक लास्ट लेकिन बहुत ही प्यारी सी डिस्कशन होती है। एल्फी टॉमी से कहता है कि तुमने मुझे कहा था कि मैं लाइन क्रॉस कर रहा हूँ, लेकिन अब ये बताओ कि तुमने कितनी लाइन क्रॉस करी है, तुम्हारी वजह से कितने लोगों की जाने गई, पॉली मर गई, रूबी मर गई, माइकल मर गया, सब मर गए। अब टॉमी सोलोमन से कहता है कि मुझे एक फाइनल काम करना है और वो काम करने के लिए टॉमी निकल जाता है अपने घर पे। इसके बाद हम एक बहुत ही आइकॉनिक सीन देखते हैं जहाँ पे टॉमी अपने मेंशन से बाहर निकल रहा होता है और पीछे पूरा मेंशन उड़ जाता है। एक्चुअली टॉमी ने ये इसलिए किया क्योंकि टॉमी चाहता है कि अब उसके मर जाने के बाद यहाँ पे गरीबों के लिए घर बने। टॉमी यहाँ पे एक फैमिली मीटिंग करता है और वो सभी लोगों को अच्छी अच्छी राय देता है। वो अपने बेटे से भी बात करता है और यहाँ पे टॉमी का काइंड ऑफ रोना निकल जाता है, लेकिन टॉमी खुद को कंट्रोल करता है और वो एडा से कहता है कि तुम पॉलिटिक्स में बहुत ही ज्यादा अच्छी हो एंड अब इस फैमिली के हेड तुम हो। मतलब कि टॉमी अपनी पोजीशन एडा को दे रहा है। और इसके बाद टॉमी यहाँ से जाने लगता है तो यहाँ पे एडा उससे पूछती है कि आखिर तुम कहाँ जा रहे हो और कितने टाइम के लिए जा रहे हो। टॉमी उसे कुछ भी नहीं बताता और यहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि काफी टाइम बीत चुका है और टॉमी यहाँ पे एक कार्ड में रह रहा था। यहाँ पे टॉमी बिल्कुल अकेला रहता है और वो अपनी जिंदगी से काफी ज्यादा परेशान है। अब वो एक कॉइन को टॉस करता है एंड इसके बाद चला जाता है खुद को मारने के लिए। वो खुद को शूट करने वाला था लेकिन तभी उसे रूबी दिखाई देती है। रूबी उसे कहती है कि आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आपको कुछ नहीं हुआ है, आप बिल्कुल ठीक हो। टॉमी कहता है कि नहीं बेटा, मुझे एक बीमारी है एंड मैं बहुत ही जल्द तुम्हारे पास आने वाला हूँ। लेकिन रूबी उसे बताती है कि आपको कुछ भी नहीं हुआ है। तभी टॉमी के हाथ में एक न्यूज़पेपर लगता है जिसमें मोजली की शादी की फोटो छपी थी और यहाँ पे वो डॉक्टर भी था जिसने टॉमी को ये बताया था कि उसे बीमारी है और वो अठारह महीने के अंदर मरने वाला है। अब टॉमी सीधा पहुंच जाता है उसी डॉक्टर के पास और उसे धमकाते हुए सच बताने के लिए कहता है। वो आदमी बताता है कि तुम्हें कोई बीमारी नहीं है, तुम बिल्कुल ठीक हो एंड ये सब कुछ मोजली का प्लान था कि वो तुम्हें ये बताए कि तुम बीमार हो एंड तुम इस बीमारी के बारे में सोच सोच के मर जाओ। अब वो कहता है कि टॉमी को बस एक ही इंसान मार सकता है, वो है खुद थॉमस शेल्बी। टॉमी उसे मारने वाला था लेकिन टॉमी अपना इरादा बदल लेता है एंड उसे मारे भी नहीं वहां से निकल जाता है, क्योंकि अब टॉमी ये सब कुछ कंटिन्यू नहीं करना चाहता बल्कि अब वो एक अच्छी शुरुआत करना चाहता है। अब टॉमी अपनी कार की तरफ जाता है और देखता है कि किसी ने उसकी कार जला दी। फिर टॉमी अपने घोड़े पर बैठ के यहाँ से निकल जाता है। अब फाइनली ये episode plus season plus series यहीं पे एंड हुई। एंड रही बात ब्रेकिंग बैड की, तो डेफिनेटली वो सीरीज भी बहुत ही जल्द आपके सामने आने वाली है, उसके season 3 पे काम चल रहा है। So if you enjoyed this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new on the channel. Share it as much as you can, and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, peace up.